नमस्कार दोस्तों, ये पाम कंप्लीट स्क्वेरिश है और इनकी वर्तमान आयु 46 इयर्स है। जब किसी व्यक्ति का पाम स्क्वेरिश होता है तो व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाता है। अंगूठा पूरा मुड़ रहा है। जब इस तरह का बैंड होता है हमारा अंगूठा, तो व्यक्ति मित्रतापूर्ण व्यवहार वाला होता है। सबसे चुटकी बजाकर इनकी मित्रता होती है और अच्छा खासा समय मित्रता मित्रों के बीच में भी जाता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद होती है। सेकंड फैलेंज चाहिए वैसा नहीं है, यानी लॉजिक के साथ बात करने में कहीं ना कहीं व्यक्ति को तकलीफ आती है। और यहाँ पर कोन बना हुआ है तो इनका जो अवयव के साथ माइंड का और शरीर के अवयवों के साथ इनका जो कॉम्बिनेशन होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, यानी टाइमिंग अच्छा होता है इनका। अब इस पाम में, इस फोटोग्राफ में ये उंगली बड़ी दिख रही है। मैंने दूसरे फोटोग्राफ देखे तो कई दूसरे फोटोग्राफ्सों में एक इक्वल लग रही है। अगर ये उंगली बड़ी होगी तो व्यक्ति को ईगो प्रॉब्लम होता है, कहीं ना कहीं छोटी-छोटी चीज़ों में ईगो हर्ट होता है। और अगर ये रियलिटी में अगर ये उंगली बड़ी है तो इसे आप रोग समझकर निगलेक्ट कीजिए, नहीं तो ये आपको व्यक्तिगत तौर पर परेशानी में डालती रहेगी। फैलेंज सारे सपाट है तो बिजनेस माइंडेड व्यक्ति होता है। और ये उंगली भी अलग हटके चल रही है। जब आपकी अलग हटकर चलती है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति अलग सोच वाला होता है। सामाजिक दायरा हो, राजनीतिक बातें हो, चाहे आर्थिक बातें हो, सब में इनके विचार डिफरेंट होते हैं। जवानी में और टीनेज में तो ये आर्ग्यूमेंट करते हैं, पर धीरे धीरे कम होती है। पर इनके पास बैठोगे तो पता चलेगा कि आपके किसी बात से ये सहमत नहीं है, कहीं ना कहीं अंतर हर चीज़ों में होता है। तो ये उंगली वो प्रदर्शित करती है। अब इस फोटोग्राफ में भी ये स्ट्रेच किया हुआ फोटोग्राफ्स है, इसके लिए ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंचती है। दूसरे फोटोग्राफ में देखा है ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है। तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब यहाँ पर चले बुध पर्वत पर, तो बुध पर्वत पर एक सीधी खड़ी लाइन चल रही है और बुध पर्वत इतना उभार नहीं है, तो ऐसे लोग अपनी मन की बात नहीं कर पाते। कहीं पर बैठे हो तो दिल की बातें जो होती है या मन की बातें होती है वो ये लोग पेश नहीं कर पाते। ये एक माइनस पॉइंट इनमें पाया जाता है। पर ये एक लाइन है, ये जब भी शाइन करेगी उस समय व्यक्ति के जीवन में एक्स्ट्रा धन आएगा। यानी अगर कोई व्यक्ति एग्जाम्पल के रूप में एक लाख रुपया महीने का कमा रहा है तो उस समय हो सकता है चार लाख, दो लाख, पाँच लाख कमाए। ये इस तरह का एक्स्ट्रा धन देती है अगर सिंगल लाइन होती है तो।
यहाँ पर देखें तो ये सीधी लाइन चल रही है। अब इस लाइन के दो तीन मीनिंग होते हैं। या तो ये एक्स्ट्रा हार्ट लाइन है, अगर एक्स्ट्रा हार्ट लाइन हो तो व्यक्ति ओवर सेंसिटिव होता है, यानी कोई भी चीज़ों को ओवर थिंक करता है, एक ये खासियत होती है। और अगर ये शुक्र वलय मान ले तो ऐसे लोग जन्म लेते ही परिवार संपन्न होता है, अगर जन्म से हो तो। और जब खुद कमाने लगते तब भी लाखों में कमाने लगते और कई बार तो करोड़ों में कमाते। तो या तो ये ओवर सेंसिटिव हो गए तो ये लाइन एक्स्ट्रा हार्ट लाइन नहीं है, तो फिर इसे शुक्र वलय मानना चाहिए। सूर्य पर्वत पर भी देखें तो एक खड़ी लाइन चल रही है और ये लगभग 57 के आसपास से एक्टिव हो रही है। यहाँ से इनके जीवन में comfortable income, sorry comfortable income आएगी और ये शुरुआती जीवन में थोड़ा सा कष्ट भी कराती है, पर जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे व्यक्ति रिलैक्स होता है और यश भी मिलता है। एक और साइन है जो यश देती है, ये जब इस तरह से अंदर की तरफ मुड़कर जॉइंट होती है तो इस तरह के लोगों को यश मिलता है। यानी आप अगर एक दुकानदार हो और कहीं कोने में भी आपकी दुकान है, मेन रोड पर नहीं है, तो भी आपको ढूंढ ढूंढ कर लोग आएंगे। इस तरह का यश मिलता है व्यक्ति को। कोई और काम में भी हो तो लोग आपको सर्च करके आएंगे, ये काम यश दिलाती है। यहाँ पर एक विद्या रेखा भी बनी है। जब इस तरह की रेखा हो तो व्यक्ति को बेसिक समझ बहुत अच्छी होती है और लोग इनको बचपन से पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। और ये लाइन छोटी लाइन होती है पर ये भी सफलता दिलाने में अच्छा खासा योगदान देती है व्यक्ति को, क्योंकि व्यक्ति के पास बुद्धि चातुर्य होता है और बुद्धि चातुर्य के कारण व्यक्ति प्रोग्रेस करता है। अब इनकी हृदय रेखा पर देखें तो एक लाइन गुरु पर्वत की ओर जा रही है और एक दो लाइनें और है। ये जो लाइनें होती है ये व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ या सरकारी लाभ या ससुराल पैसे वाला मिलता है या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। और चौथा फायदा मिलता है अगर व्यक्ति खुद का भी काम करे तो भी बड़े लेवल का काम करता है, ये उस तरफ इशारा करती है। तो कई लोगों के जीवन में चारों बेनिफिट मिलती है, किसी को तीन, किसी को दो, किसी को एक। ये लाइन का ये फायदा है और कंटिन्यू चल रही है लाइन है, तो बुढ़ापे तक इनकम जीवन में आती रहेगी।
एक साइन ऐसी है जो यहाँ पर बनी हुई है, ये एक तरह की फिश साइन है। अब इसका पैसे से कोई लेना देना नहीं, ये धार्मिक रूप से अलग सोच वाला व्यक्ति बनाती है और इनकी सोच इतनी डिफरेंट होती है कि ये किसी को बता भी दे तो सामने वाला समझ भी नहीं पाएगा। पहले तो समझा नहीं पाएंगे और समझा भी दिया तो अगले को कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा। इस तरह की ये साइन हो, होती है और ये कई लोगों के हाथों में पाई जाती है। अब यहाँ पर देखें तो एक स्क्वायर बना हुआ है। ये जब स्क्वायर बना होता है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदता है और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर आता है। और बड़ा स्क्वायर बोलने के कार्य में व्यक्ति को महारत हासिल देता है। और सेकंड चीज, बड़े घर में रहने का सौभाग्य प्राप्त होता है जब आपके हाथ में बड़ा स्क्वायर हो, तो इनके हाथ में बड़ा है। सेकंड चीज देखें तो एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये लाइनें होती है मल्टीपल इनकम शो करती है व्यक्ति के जीवन में। कई जगह से पैसे आते हैं व्यक्ति के जीवन में। सेकंड चीज, थोड़े से धार्मिक होते, सेवाभावी होते और एस्ट्रोलॉजी पामिस्ट्री के अंदर इस तरह के जो मिस्ट्री साइंस होते हैं उसमें इंटरेस्ट जाता है इनका। और ये ट्रायंगल अगर कंप्लीट होता होगा, मेरे हिसाब से ये कंप्लीट है कि नहीं पता नहीं, अगर ये कंप्लीट होता होगा तो ये बेस्ट साइन है। जुपिटर का ट्रायंगल का मतलब है सरकारी लाभ या पॉलिटिकल लाभ। और ये अगर ट्रायंगल और साथ में इस तरह की रेखा हो तो ऐसे लोग अगर राजनीति में भी जाए तो भी सफलता पाते, या गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट का काम करे, ठेकेदारी का, तो भी सफलता मिलती है। पर ये कंप्लीट होना चाहिए। और ये सारी सफलता न भी प्राप्त करे, यानी पॉलिटिकल या सरकारी लाभ न भी ले, तो भी ये ट्रायंगल व्यक्ति को बड़े स्तर पर पहुंचाता है, यानी पैसे के मामले में हेल्प करता है। यहाँ पर देखें तो अंदरूनी मंगल एक व्यवस्थित है, मैं ये नहीं कहता बहुत अच्छा है, ना ही बहुत ख़राब है, मध्यम से अच्छी एनर्जी इनके जीवन में रहेगी। और सेम बाहरी मंगल भी एक व्यवस्थित बाहरी मंगल है, तो जब किसी से मिलते होंगे तो एनर्जी के साथ मिलते होंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। अब चंद्र पर्वत पर एक क्रॉस साइन है, ये साइन व्यक्ति को नेगेटिव फीलिंग देती है। <clears throat> इनको हमेशा डर लगता है, मैं आज जहाँ पर हूँ वहाँ से नीचे गिर गया, तो इस तरह का डर हमेशा इनको सताता है, हमेशा। मैं इसका उपाय दे दूंगा, बहुत आसान उपाय है। और चंद्र पर्वत एक व्यवस्थित चंद्र पर्वत है और यहाँ से चलने वाली ये रेखा है, कभी-कभी इनको विदेश यात्रा या लंबी यात्राओं पर भी लेकर जाएगी।
क्योंकि चंद्र पर्वत इतना भी खराब नहीं है इनका। सेकेंड चीज़ देखें तो एक बहुत अच्छा मनी ट्रायंगल, इसमें ये क्लियरिटी नहीं आई है लाइनों की, पर ये एक अच्छा खासा मनी ट्रायंगल बना हुआ है और साथ में एक ग्रेटर ट्रायंगल भी बन रहा है। जब ये दोनों चीज़ें होती है तो व्यक्ति बुढ़ापे तक धीरे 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 अच्छा खासा व्यवस्थित सेटल हो जाता है और अच्छा खासा धन जमा करता है। तो ये प्लस पॉइंट है इनके हाथ में। अब शुक्र पर्वत पर देखें तो एक व्यवस्थित शुक्र पर्वत है, ना ज़्यादा उभार ना ज़्यादा दबा हुआ, जिस तरह का बैलेंस शुक्र पर्वत चाहिए उस तरह का शुक्र पर्वत है। तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा लग्जरी के चाहक भी नहीं होते और कम लग्जरी के चाहक भी नहीं होते। जो मिला उसे व्यवस्थित रूप से यूज़ करते और अच्छा जीवन जीते, थोड़ा सा व्यवस्थित रहते इस तरह के लोग, तो ये एक प्लस पॉइंट है। अब इनकी हृदय रेखा मैंने यही पहले डिस्कस किया, अगर ये ओवर सेंसिटिव होंगे तो ये डबल हृदय रेखा है, नहीं तो ये शुक्र वलय है। और हृदय रेखा इनकी यहाँ से शुरुआत हो रही है और इस तरह से चल रही है और यहाँ पर फ्लट लाइन भी बनी है। जब हृदय रेखा शनि पर्वत से शुरू होती है तो तीन ही तरह के मापदंड पाए जाते हैं जीवन में। एक, आंख खोलते ही पैसा कैसे कमाना, उसकी तरफ ध्यान जाता है। सेकंड, कामुक भावना। और तीसरी चीज रहती है, व्यक्ति कभी-कभी फिजिकल होता है, यानी हाथ पैर उठाता है। ये तीन लक्षण ही पाए जाते हैं। और जब यहाँ पर फ्रंट लाइन होती है तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो, थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और हृदय रेखा को देखे तो दोनों में गैप कम है। तो ऐसे लोग किसी न किसी को सलाह लेकर, एक सलाहकार होता है, उसकी सलाह लेकर जीवन के निर्णय लेते हैं, ऐसा पाया जाता है। और यहाँ पर देखें तो हृदय रेखा आगे चलकर ये थोड़ी सी डबल हो रही है, तो झंझटें इनके जीवन में बढ़ेगी। अब ये हाथ थोड़ा सा क्रॉस है, तो अंदाजित उम्र मैं बताता हूँ, लगभग उम्र 47 48 के आसपास से या 48-50 के आसपास से इनके जीवन में थोड़ी सी झंझटें बढ़ेगी या कामकाज का बोझ बढ़ेगा। उसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं है, अच्छी खासी हृदय रेखा है। अब इनकी माइंड लाइन को देखें तो कंप्लीट जुपिटर से स्टार्ट हो रही है और ये चलकर नीचे की तरफ जा रही है। जब जुपिटर से स्टार्ट होती है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और चंद्र की ओर जाती है तो व्यक्ति धीरे धीरे धार्मिक बनता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे धार्मिक होता जाता है और इमेजिनेशन पावर काफ़ी बढ़ता है। एक सर्टन एज के बाद इनको लगेगा कोई ना कोई ईश्वरीय शक्ति इनके साथ चलती है, इस तरह का भी एहसास इनको होता है।
और सबसे बड़ा माइनस पॉइंट होता है, बाहर वालों के लिए उत्तम होते हैं, घर में किसी एक व्यक्ति को बहुत बोल बोल करते हैं, बहुत ज़्यादा, ये इनमें माइनस पॉइंट पाया जाता है। बाकी माइंड लाइन काफ़ी अच्छी है, बुद्धि प्रतिभा अच्छी रहेगी इनके पास। और यहाँ पर एक उठाव है, ये जब भी माइंड लाइन पर उठाव हो, ये थोड़ा सा पाम क्रॉस में है तो एग्जैक्ट उम्र निकालने में थोड़ी सी तकलीफ आ रही है। ये अंदाजित तैंतीस चौंतीस के आसपास से लेकर चालीस बयालीस तक काफ़ी प्रेशर दिख रहा है। यानी जब भी उठाव होता है माइंड लाइन का, उस समय जीवन प्रेशर में जाता है और उसके बाद प्रेशर रिलीज होके एकदम व्यवस्थित जीवन होता दिख रहा है। या इसको अगर इस तरह से गिने पर थोड़ा सा क्रॉस में तो एग्जैक्ट उम्र निकालना, कोई क्लोजअप में अगर दिखा सीधा पाम रहा तो निकालने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पर जब इस तरह की फॉर्मेशन होती है तो ऐसे लोगों को जीवन, अगर ये शुक्र वलय उस समय बचपन में भी बना होगा, अगर ये शुक्र वलय होगा तो भी ऐसे लोगों को संघर्ष रहता ही है, जिनकी जीवन रेखा इस तरह की होती है। ये संघर्ष थोड़ा सा तो कराती है। उसके बाद इनके हाथ में देखे, ये अगर काट कर आगे चलती होगी ये रेखा और 99% ये काट कर आगे चल रही है तो 28 के आसपास कोई ना कोई रुकावट इनके जीवन में आई होगी। उसके बाद एक 39 के आसपास और एक 41 के आसपास, एक 44 के आसपास हल्की सी, एक 54 के आसपास और एक हल्की सी 58 के आसपास राहु रेखा है। ये इतनी राहु रेखा है इनको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। और जीवन रेखा काफ़ी व्यवस्थित है, तो पतली है, तो शरीर का ध्यान रखने वाले लोग होते हैं, तोल तोल के खाते हैं, यानी बहुत ज़्यादा शरीर का केयर करने वाले लोग होते हैं। और ये रेखा चलकर सीधी नीचे की तरफ जा रही है और थोड़ी सी भी चंद्र पर्वत की ओर जाती है तो ऐसे लोगों को देखा जाता है कि जन्म स्थल से दूर विकास इनका जीवन का अच्छा होता है। दूसरी चीज़ देखें तो ये इस तरह से एक साइन बन रही है, ये शरीर में एनर्जी देती है और एनर्जी के कारण व्यक्ति ज़्यादा पैसा कमाता है। <clears throat> दूसरी चीज़, ये साइन वाले व्यक्ति के जीवन में भी देखा गया है कि इनके संतान विदेशों में जाते हैं और फिर इनका आना जाना विदेशों में लगा रहता है। इस तरह की भी फॉर्मेशन होते कई लोगों के हाथों में मैंने देखी है, जहाँ पर केतु की ये जो फिश साइन कहते हैं, इनके जीवन में इस तरह का रोल देखा है। इनके संतान विदेशों में जाते हैं और फिर इनका विदेश में आना जाना लगा रहता है। अब इनकी फेट लाइन को समझने की कोशिश करते हैं दो फोटोग्राफ के द्वारा।
अब यहाँ पर देखें तो ये पीरियड इनके लिए काफ़ी, एक तो कट आया यहाँ पर और एक यहाँ तक अनएक्सपेक्टेड खर्चा इनके जीवन में आएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम यहाँ तक। अभी ये 46 एज के है और ये चालू हुआ होगा इनके जीवन में प्रॉब्लम 42 के आसपास से लेकर ये 46 तक इनके जीवन में, 46 या 46 एंड हाफ तक ये प्रॉब्लम इनके जीवन में रहेगा। अनएक्सपेक्टेड खर्चा, व्यक्ति 10 लाख कमाए तो पता चलता है उसके जीवन में 13 लाख का खर्चा हो गया। तो इस तरह की कंडीशन ये लाइन देती है। प्लस लोग विरोधी हो जाते हैं, आपके खुद के जो लोग होते हैं वो भी आपको निगलेक्ट करना चालू करते हैं, यानी लोगों का सहयोग नहीं मिलता, इस तरह की स्थिति होती है। प्लस खर्च का पैमाना बढ़ जाता है। पर इनके केस में वापस उल्टा है, ये तो हो गया, इस लाइन का इफेक्ट तो इनके जीवन में होगा, पर साइड में दूसरी फेट लाइनें भी है, उसको भी हम देखते हैं। केवल एक लाइन से ही ये अर्न नहीं कर रहे, यहाँ पर दूसरी लाइन भी है। ये देखिए, एक कट लगभग 27 के आसपास इनको आया और ये पूरी यहाँ पे स्टॉप हो रही है। और 36 के बाद एक बदलाव आया और यहाँ पर भी देखिए 40 के आसपास से लेकर यहाँ तक का पीरियड तो काफ़ी स्ट्रांग है, यानी ये लगभग 48 तक इनके जीवन में इस तरह की कंडीशन मुझे दिख रही है। और उसके साइड में भी लाइनें हैं जो अलग-अलग इनकम के स्रोत इनको जीवन में दे रही है। तो ये मल्टीपल इनकम वाले इंसान होंगे, पर ये जो फेट लाइन की इनकम होगी यहाँ पर कहीं ना कहीं दबाव इनके जीवन में ज़रूर रहेगा। पर साइड में बहुत सारी रेखा है तो कहीं ना कहीं से इनकम व्यक्ति के जीवन में आ जाती है। और ये अगर इसका उठान देखें माइंड लाइन का, तो ये भी लगभग इसी पीरियड के आसपास इनके जीवन में दिख रहा है। नहीं, ये रहा होगा पीरियड 43 तक और ये पीरियड स्टार्ट हुआ होगा लगभग 36 से लेकर, सॉरी 34 से लेकर 42 43 तक का ये माइंड लाइन पर उठाव दिख रहा है। तो ये प्रेशर में रहता है व्यक्ति जीवन, कहीं ना कहीं दबाव बना रहता है व्यक्ति के जीवन में, और उसके बाद ये रिलैक्स होकर आगे बढ़ रही है। अब ये जो कंडीशन है, ये दूसरी लाइन होने के कारण इनकी इनकम तो जनरेट हो जाती है, पर ये जो लाइन है ये खर्च बढ़ाती है, खर्च इस तरह की कंडीशन होती है। तो ये लगभग 48 तक या फोर्टी सेवन तक इनके जीवन में इस तरह की कंडीशन रहेगी। बाकी ऐसा कोई माइनस पॉइंट नहीं है, बाकी ओके ही है इनका हाथ। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।